Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Kundan Edifice Limited का जिस ipo का आज डे फोर का सब्सक्रिप्शन ओपन होने जा रहा है, जो कि आज इसका आखिरी दिन अप्लाई करने का, जिसमें लोग जानेंगे लाइव सब्सक्रिप्शन स्टेटस, gmp कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा और अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, परफॉर्मेंस कैसा रहा तीन दिन का, हम लोग इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये जो ipo 12 सितंबर को ओपन होता है और आज 15 सितंबर आज क्लोजिंग किया जा रहा है। टेन रुपीज़ का face value, ninety one rupees per share की प्राइस बैंड, ट्वेल्व हंड्रेड शेयर्स की लॉट साइज, 25.22 करोड़ का इशू साइज, फ्रेश इशू की जा रही है। फिक्स प्राइस इशू ipo एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पर लिस्टेड किया जाएगा। अलॉटमेंट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर का, लिस्टिंग डेट है ट्वेंटी सिक्स सितंबर का। Amount one lakh nine thousand two hundred rupees का मिनिमम पे करना है। अगर हम ऑफर की बात करें तो मार्केट मेकर को five point one one percent का, रिटेल और अदर्स को forty seven point four five percent का ऑफर दिया गया है। प्रोमोटर है मिस्टर दिव्यांश मुकेश गुप्ता, मिस्टर विजय मुकेश गुप्ता इसके प्रोमोटर है। Pre issue nine pre issue holding 99% का, पोस्ट इशू 72.28% का होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्या है? Working incremental working capital requirement का नीड है और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया है। सब्सक्रिप्शन देखिएगा तो एच एन आई में ओवर देखने को मिला, 3.11 टाइम एक अच्छी सब्सक्राइब किया गया। रिटेल बहुत स्ट्रॉन्ग है 16.36 टाइम्स का, लेकिन रिसेंट ipo जितने भी आए गए जैसे भी कैटेगरी के, उन ipo के कंपैरिजन में उतना कुछ खास सब्सक्राइब नहीं किया गया, उतना ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं किया, लेकिन फिर भी गाइज ओवर हुआ है, लगभग टोटल 9.73 टाइम्स का है। और अब देखना ये है कि डे फोर में कंपनी किस तरह की सब्सक्रिप्शन हो सकती है। gmp कंपनी का अगर बात करें तो इसका जो gmp भी चल रहा है Kundan Edifice का ट्वेंटी टू रुपीज़ का, और जिसके अकॉर्डिंग 24% की लिस्टिंग मिलने के चांसेस है। अगर हम इस ipo के बारे में बात करें तो 2010 में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि एलईडी स्ट्रिप लाइट्स का मैन्युफैक्चरिंग असेंबली सेल करती है, मतलब कि एलईडी स्ट्रिप लाइट्स हो गया light emitting diode strip lights. और Kundan Edifice जो प्राइमरी जो है उसे ओडीएम और करती है, मतलब कि ओरिजिनल डिज़ाइन मैन्युफैक्चरर है और डिज़ाइन करती है, डेवलप करता है, मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई करती है प्रोडक्ट्स का कस्टमर्स को, और उसके आगे अपने खुद के ब्रांड के अंदर प्रोडक्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट भी करती है। और कंपनी जो है अगर देखिए तो कस्टम प्रोडक्ट्स का ही प्रोवाइड करता है, मतलब कि कस्टम प्रोडक्ट्स वगैरह इसकी कस्टमर्स के स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग भी कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग करती है प्रोडक्ट्स का और उसको प्रोवाइड करता है। इसके प्रोडक्ट लिस्ट में गाइस इंक्लूड है एच वी फ्लेक्स, मतलब हाई वोल्टेज फ्लेक्स है, फिर एल वी फ्लेक्स मतलब लो वोल्टेज फ्लेक्स भी करती है, L R G V L V flex जो कि स्मार्ट लाइट्स और एक्सेसरीज किट्स है। कंपनी के पास दो मैन्युफैक्चरिंग और असेंबली फैसिलिटीज़ हैं महाराष्ट्र में, जो कि वसई और भिवंडी में है, और 31 अगस्त 2023 तक कंपनी के पास अराउंड 311 एम्प्लॉयज़ है इसके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ में, जिसमें गाइज कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स भी इंक्लूड है। अगर हम इसका फिनेंशियल्स को देखेंगे तो 20 में 6.4 करोड़ का रेवेन्यू, 4 लैक्स का प्रॉफिट। 21 में 15 करोड़ का रेवेन्यू, 77 लैक्स का प्रॉफिट। 22 में fifteen thirty two point five crore का रेवेन्यू, 1.6 करोड़ का प्रॉफिट। 23 में 60.4 करोड़ का रेवेन्यू, प्रॉफिट 5 करोड़ का। तो यहाँ देखिए 21, 22 में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया था, लेकिन 23 में एक सडन बूस्ट देखने को मिला है इस ipo में। कंपनी के परफॉर्मेंस में सडन बूस्ट हुआ है और टॉप, लेकिन अगर देखा तो यहाँ पर टॉप एंड बॉटम लाइन से फिर भी गाइस एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिला। एलईडी और ईएमएस सेगमेंट में कंपनी बिजनेस कर रहा है, लेकिन 23 के परफॉर्मेंस जो है ये कंसर्न क्रिएट कर रहा है सस्टेनेबिलिटी को लेकर। और इसी फिस्कल परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग है जो प्राइस बैंड रखा गया फुल्ली प्राइस रखी गई है। लेकिन कुछ अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कैश फ्लो नेगेटिव में देखने को मिला 23 में और ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में, और 22 में cash and cash equivalent negative है जो कि रिपीट कर सकती है। प्लस रिस्क अगर देखिएगा तो यहाँ पे कस्टमर्स की जो प्रेफरेंसेस में लगातार चेंजेस आती है तो इसकी वजह से कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकता है। सब्जेक्ट टू रिस्क एसोसिएटेड है प्रोडक्ट वारंटी को लेकर, नेगेटिव कैश फ्लो देखने को मिल चुका है पास्ट में, और एक्सपोज कर ये मतलब कि रिस्क एसोसिएटेड जो होता है फॉरेन एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस का जो रिस्क एसोसिएटेड है गाइस, इसमें एक्सपोज होने का खतरा हो सकता है और हाईली कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में ऑपरेट कर रहा है। Subjected to cyclical cyclical demand है और वल्नरेबल टू इकोनॉमिक डाउनटर्न के कारण भी इंपैक्ट पड़ सकती है। तो ओवरऑल आप इसको मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकती है। लिस्टिंग भी स्ट्रॉन्ग मिल रहा है तो आप इसमें लिस्टिंग के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.